नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से Apex Studies के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। और जैसा कि आज ही नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, इस साल का जो JET, Pre-PG और पीएचडी का जो एग्ज़ाम लेने जा रही है जोधपुर यूनिवर्सिटी, जिसने लास्ट ईयर भी एग्ज़ाम लिया था, उन्होंने आज अपना एक नोटिफिकेशन अधिसूचना रिलीज की है और उसी को लेके हम लोग आप लोगों के साथ जुड़े हैं। मैं आप लोगों को वो सारी चीज़ें बताऊंगा जो JET एग्ज़ाम से रिलेटेड होगी। ऐसी कौन कौन सी छोटी बातें हैं जिनको आपको याद रखना है कि वो ऐसी गलती ना करें ताकि आपको एग्जाम में से दूर जाना पड़े या फिर कोई प्रॉब्लम का सामना करना पड़े। तो मैं सबसे पहले बताऊं कि इस साल का जो JET का एग्जाम लेने जा रही है वो जोधपुर यूनिवर्सिटी लेने जा रही है। उसी नोटिफिकेशन को हम कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहली बात है कि जो डेट ऑफ कमेंसमेंट, मतलब ऑनलाइन आपके जो फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे वो स्टार्ट होने जा रहे हैं 20/2/2023 से। अब यहाँ से आप ऑनलाइन फॉर्म भरना कहाँ से भरना स्टार्ट करेंगे तो उसके लिए वेबसाइट दी हुई होगी आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक के अंदर आपको मिल जाएगा वेबसाइट का लिंक www.jetau2023.com। इससे आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। आप घर से भी फॉर्म भर सकते हैं, आप किसी भी अपने नज़दीकी ई मित्र की सहायता से भी या फिर अपने जो भी कोचिंग संस्थान हैं उनसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर जिन बच्चों को ज़्यादा दिक्कत आए तो वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं कि फॉर्म कैसे भरें, उनके हम डेफिनेटली हेल्प करेंगे। Then उसके बाद में हम बात करते हैं कि ऑनलाइन जो फॉर्म है वो बिना शुल्क के कब तक भरे जाएंगे, मतलब एग्जाम जो ऑनलाइन फॉर्म की लास्ट डेट है वो रहेगी 27/3/2023 रात को 12 बजे तक। 27/3/2023 के रात को 12 बजे तक आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। यदि फिर भी उसके बाद किसी का पेमेंट नहीं हुआ या कोई फॉर्म नहीं भर पाता तो उनके लेट फीस, जिसको हम बोलते हैं विलंब शुल्क, तो लेट फीस उनको देनी पड़ेगी। लेट फीस उनकी रहेगी 500 रुपये और लेट फीस की जो लास्ट डेट है वो रहेगी 30/3, मतलब लास्ट डेट जाने के 3 दिन बाद तक आप 500 रुपये विलंब शुल्क देके फॉर्म भर सकते हैं। ये तो फॉर्म के रिगार्डिंग की बात हो गई कि एग्जाम का जो फॉर्म होगा वो कब से स्टार्ट होगा, कब उसकी लास्ट डेट होगी, विलंब शुल्क के साथ कब रहेगा। अब इसके बाद में हम बात करते हैं कि उसके अंदर आवेदन फॉर्म में जो सुधार किया जाएगा उसकी अंतिम तिथि है 3/4/2023। इसमें भी रात 12 बजे तक आपके उसमें सुधार कर सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि ये जो सुधार है वो आप अपने नाम में, पिता के नाम में, आपके लिंग में, जन्म तिथि में, वर्ग में, मतलब आपकी जो कैटेगरी है, इनके अंदर आप सुधार नहीं कर, और मोबाइल नंबर, इनके अंदर आप सुधार नहीं कर सकते। इनके अलावा जो भी गलतियां हैं वो आपकी सुधार की जाती है। लेकिन अगर ये फॉर्म भरते टाइम में ये चीज़ें आपने गलत भर दी तो वो किसी भी कंडीशन में चेंज नहीं की जाएगी। तो फॉर्म भरते टाइम आप बहुत सचेत रहे। आप किसी भी ई मित्र से भरवाते हैं या आप किसी जानकार से भरवाते हैं तो फॉर्म भरवाने के तुरंत बाद उसको सबमिट करने से पहले आप खुद चेक करें एक एक चीज़ को।
कि दूसरे के भरोसे ना करें। आपके घर में जो भी समझदार, आपके बड़े भैया, बहन, पापा, उनसे आप एक बार उसको फाइनल चेक करें, उसके बाद ही उसको सबमिट करें। Then उसके बाद में एडमिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन है वो आपको 8/5/2023 को मिल जाएगी और एग्जाम की जो डेट आपकी डिसाइड की गई है वो है 14/5/2023 और ये होगा संडे को डेट। तो एग्जाम का डेट अभी फिक्स किया दिया गया है, वो 14/5/2023 को एग्जाम आपका लगेगा। इससे रिलेटेड इससे आगे की जो इन्फॉर्मेशन होगी वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करा दे जाएंगे। जब हमारा एग्जाम नियर बाई होगा उससे पहले आपको ये वीडियो मिल जाएगा, लेकिन अभी आपको इन बातों पे ध्यान रखना है। Then अब मैं आपको वो चीज़ें बताने जा रहा हूँ जिनकी सबसे ज़्यादा लोग या तो गलतियाँ करते हैं या फिर जिन गलतियों से बचने के लिए आपको क्या क्या करना है। सबसे पहली बात, ये जो नाम सुधार वाली बातें, सबसे पहली बात तो ये है कि आपके नाम में, आपके पिता के नाम में, जन्मतिथि में, वर्ग में, मोबाइल नंबर में, इनमें गलती नहीं रहे। और दूसरी बात, ज़्यादातर लोग ये गलती करते थे जो जानते नहीं, वो किसी मित्र से या किसी कोचिंग संस्थान से जहाँ से फॉर्म भरवाते हैं वो उन्हीं की मेल आईडी यूज करवा लेते हैं, क्योंकि उनकी मेल आईडी यूज करवाने से ये नुकसान है क्योंकि उस मेल आईडी पे जो आईडी और पासवर्ड आएंगे वो उस मेल आईडी पे ही जाएंगे। तो अगर उनके पास भी पासवर्ड रहेंगे तो हो सकता है कभी आपके साथ चोट हो जाए। तो ऐसी गलतियों से बचने के लिए आप अपनी खुद की मेल आईडी यूज करें, मेल आईडी कभी भी दूसरे की यूज ना करें। Then इसके अलावा है पेमेंट, पेमेंट इसका ऑनलाइन ही होगा, आप ऑनलाइन फॉर्म इसका पेमेंट करवा सकते हैं, बट पेमेंट के अंदर जो बैंक की डिटेल है वो भी किसी ई मित्र या कोचिंग संस्थान की आप उपयोग ना करें, आपके खुद के पर्सनल बैंक अकाउंट को ही लें, क्योंकि अगर आगे डबल बार पेमेंट कट जाता है आपका और वापस रिफंड होता है तो वो आप उसी अकाउंट के अंदर होगा। अगर आप किसी ई मित्र वाले का अगर आप यूज करते हैं तो उसी के अकाउंट के अंदर वो पेमेंट वापस जाएगा। तो ये गलती भी बहुत सारे बच्चे कर देते हैं कि उनको जो पता नहीं रहता कि वो बैंक वाले का या फिर किसी ई मित्र वाले का या किसी अपने दोस्त का बैंक अकाउंट यूज कर लेते हैं। तो आप अपने परिजनों का बैंक अकाउंट यूज करें। इसके अलावा एक गलती रहती कि जैसे वो जिस ई मित्र वगैरह पे या फिर जहाँ पे फॉर्म भरवाने जाते हैं वो बताते हैं उनको कि आप ये जो आपके जो भी रिजर्वेशन का सर्टिफिकेट है, जैसे आपके पास कोई आर्मी कोटा है या आपके पास कोई खेल का है या आप उत्कृष्ट खिलाड़ी रहे हुए हैं उनका है, तो वो जो कोटा है वो अभी फॉर्म के टाइम में ही भरा जाएगा। लोग ये कहते हैं कि वो काउंसलिंग के टाइम में नहीं, वो काउंसलिंग के टाइम में बेटा नहीं भरा जाता, वो आपको जब ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है उसी टाइम भरना है। और then इसके बाद में बात है कि जो आपके पास सर्टिफिकेट है, जैसे एमबीसी का है, ओबीसी का है, ईडब्ल्यूएस का है, ये सर्टिफिकेट आपके एक साल से ज़्यादा पुराने नहीं होने चाहिए। अगर आपके पास एक साल से पुराना ये सर्टिफिकेट है तो पहले आप उसको रिन्यू करवाएं।
नया बनवाएं। वो नया बनवाने के पश्चात अब जो आपके पास नया है उसके बाद ही आप एप्लीकेशन फॉर्म भरें, क्योंकि आपके पास खूब टाइम है, आप आराम से फॉर्म भर सकते हैं। उसमें कोई जल्दी नहीं करनी कि हमारा फॉर्म आज 2 दिन से स्टार्ट हुआ है तो हम आज ही फॉर्म भरें। आप आराम से पूछें, जिससे भी कंसल्ट करना चाहते हैं आप कंसल्ट कर सकते हैं। हमारे मोबाइल नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए आपको मिलेंगे। आपको यदि किसी भी प्रकार की कोई सहायता चाहिए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम आपकी डेफिनेटली सहायता करेंगे। और इसमें ऐसा भी नहीं कि सिर्फ हमारे जो स्टूडेंट हैं या फिर हमसे जो कांटेक्ट में हम उन्हीं की हेल्प करेंगे। राजस्थान का कोई भी बच्चा या राजस्थान के बाहर के रहने वाले बच्चा जिसको इस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है या जिसके बारे में कम पता है, तो वो पहले हमसे कंसल्ट कर ले, हम उनकी ज़रूर सहायता करेंगे। ये हम आप लोगों के लिए ही ये वीडियो बना रहे हैं, आप लोगों के लिए ही यहाँ सहायता करने के लिए हम यहाँ पे आए हैं। तो आपको किसी भी प्रकार की सहायता चाहिए तो हम आपकी सहायता के लिए हमेशा तत्पर रहेंगे, हमेशा आपके साथ खड़े रहेंगे। और इसके बाद में मैं बात बता दूं कि ये जो एग्जाम फॉर्म का जो डेट दिया गया है वो उसकी तैयारी कैसे करेंगे हम लोग। तो तैयारी करने का सबसे अच्छा साधन है कि आप एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए, एग्जाम की डेट आपकी 14/5 दी हुई है, इसी को मद्देनजर रखते हुए आपको अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान देना है। जिस सब्जेक्ट में आप अभी लगता है कि मैं इसमें थोड़ा सा वीक हूँ, उस सब्जेक्ट को अभी ज़्यादा टाइम दें, उसके साथ ज़्यादा फैमिलियर रहें, उसको ज़्यादा टाइम देंगे तो आप उसमें अच्छी कमांड कर पाएंगे। और बाकी हम बहुत ही जल्दी आप लोगों के लिए एक अवेलेबल भी करवाने वाले हैं यूट्यूब के ऊपर, जो आप लोगों की तैयारी को एक नया बूस्टअप देगा, मतलब नई जान देगा, नया जोश देगा उसको, जो आपकी तैयारी को एक नई उम्मीद पे, नई किरण पे, नई सोच पे मैं कह सकता हूं कि आपको लेके जाएगा, तो आपको बहुत ज़्यादा सहायता देगा। उसके लिए भी आप हमारे साथ कंटिन्यू कांटेक्ट में बने रहें। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको अगर कोई और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट के अंदर कमेंट कर दीजिए, हम आपके कमेंट बहुत जागरूक होकर पढ़ेंगे, आपके रिप्लाई बहुत जल्दी करेंगे। अगर हमें लगता है कि हमें किसी दूसरी चीज़ पे भी वीडियो बनाने की जरूरत पड़ेगी तो हम ज़रूर उसके ऊपर वीडियो बना के आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Thank you, जय हिंद।